मैं डाक्टर नीना, YRC काउंसलर, BRM कॉलेज ओफ एजुकेशन घरोंडा, आज मैं आपको एक ऐसे शक्सिय से रूबरू करवाना चाहती हूँ, जिसने रेड ग्रोस का छंडा गीत लिखा, उनका शक्सियत का नाम है शेशी, महता जी, सौनीपत से यायों में हैं, ये आपको पताएंगे किनों ने जंडा की किस परकार से लिखा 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 लेज प्लेज प्लेज लेज प्लेक शॉंग, ट्यूनिग आयम बीकिंग, ड्यकॉस का ये धंडा, पेलाए भाई चारा, आशाओं को जगा कर, सेव का देता नारा, रेड़कॉस का ये धंडा, पेलाए भाई चारा, आशाओं को जगा कर, सेवा का देता नारा, संदीव शांती का सूचक सफेद रंग है, संदीव शांती का सूचक सफेद रंग है, रक्षा दया मदद की बड़ता ने उमंग है, रेड़कॉस का ये जंडा, पेलाए भाई चारा, आशाओं को जगा कर, सेवा का देता नारा, आप बताएंगे, आपकी एज कितनी है और कब से आपको जहां का एक्सपीरियंस है, बेटेजी, एक्चुले, माई एज सेवेंटी थी, मैं कैसाता हूं, कि लोग तो जनम दीन उजनी बनाते, पैदा बनाते, जिदे वो पैदा हूआ, बट मैं रेड़कॉस में जिदे जिदे वो समाज में, समाज इसको मानता देता है, जिदे वो समाज में, समाज इसको मानता देता है, उजन पैदा होता है, जिदे वो समाज में, समाज इसको मानता देता है, उजन पैदा होता है, जिदे वो समाज में, समाज इसको मानता देता है, उजन पैदा होता है, जि आपने समाज के साथ जिसमें सभी अधिकारी जिरासर पर मुझे कामना देते हैं अशिर्वा देते हैं मैं समझता हूँ कि आज रेट कोस में मैं प्यादा हूँ आठ मही को मैं जब तक जिंदगी रहेगी मैं आठ मही जिसको अपने समाज के साथ ऐसे बच्चों के साथ अब यह कैंप चल रहा है स्वेड़ पर मैंने इनको का सभी बच्चों को आठ मही आने वारा दिवस आपके जीवन में परियोटन लाए और परियोटन आ गया तो समझे तुमने इस कार वोर पहन कर ऐसे कर दो